तो वेलकम है मेरे प्यारे फ्रेंड्स। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बीए ग्रेजुएशन political science हमारा ऑनर्स का पेपर है और कोर पेपर एट है, ठीक। Political science core paper eight के बारे में कि यह किस तरह पूछा गया जाता है। देखिए political science core paper eight, तो देखते हैं यहाँ पे जो है आपका फुल मार्क्स अस्सी होता है और तीन घंटे का समय दिया जाता है, ठीक। अब देखते हैं कि ये अस्सी मार्क्स किस तरह से आपको पूछे जाते हैं। तो इसमें जो है पहला क्वेश्चन जो है आपका होता है बीस मार्क्स का, उसके बाद बाकी चार क्वेश्चन बचते हैं वो होते हैं आपके साठ मार्क्स के, और पहला क्वेश्चन दस ऑब्जेक्टिव होता है और दो पाँच मार्क्स के होते हैं, ठीक। तो पहले देखते हैं, उसके बाद सभी क्वेश्चन बाकी चार जितने बचते हैं वो पंद्रह पंद्रह मार्क्स के होते हैं। तो देखते हैं किस प्रकार इसका उत्तर लिखा जाता है और आपके लिखने की टेक्निक भी क्या होनी चाहिए वो भी मैं साथ ही साथ आपको बताऊंगा। तो आइए देखते हैं, यहाँ से हमारा शुरू होता है। किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दें, ठीक, जिसमें से एक आपका कंपलसरी है यानी कि अनिवार्य है। यहाँ पे है पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन का, निम्नलिखित प्रश्नों में सही का चयन करें। और यहाँ पे पहला आ जाता है हमारा क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन के समय 1945 में सदस्य राष्ट्रों की संख्या कितनी थी? तो उस समय राष्ट्रों की संख्या थी 50, लेकिन पोलैंड ने तुरंत ही कर दिया था तो हो जाता है हमारा इक्यावन। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका सी नंबर इक्यावन। और जितने भी ऑब्जेक्टिव हैं ये सभी एक मार्क्स के हैं, ओनली वन मार्क्स। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आता है, संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषाओं की संख्या कितनी है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ में छः आधिकारिक भाषाएं हैं, बी नंबर हो जाएगा। इन्होंने ए मारा है, ये गलत है, बी होता है, ठीक ना। छः भाषाएं होती हैं जिसमें से दो कार्य होता है दो भाषाओं में, फ्रेंच और इंग्लिश में कार्य होता है, जबकि छः भाषाओं को एक्सेप्ट किया गया है। तीसरा आता है हमारा, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। यहाँ पे कोई भी उत्तर सही नहीं दिया गया है दोस्तों, तो क्या बताएं, कैसा कैसा जो यूनिवर्सिटी के लोग होते हैं यार, question paper भी नहीं सेट करने पाते हैं, तो हमारा देश कहाँ जाएगा। <laughs> सच बता रहा हूँ, भोसड़ी के ऐसे ऐसे देश, मतलब ऐसे ऐसे लोगों को question paper सेट करने दे दिया जाता है। आगे देखिए, <laughs> माफ़ कीजिएगा, गाली मुंह से निकल ही जाता है, क्या करें, अयोग्य व्यक्तियों के हाथ में हमारा देश चल रहा है। परमाणु अप्रसार संधि, नॉन प्रिपरेशन ट्रीटी कहा जाता है, ठीक ना, नॉन प्रोफिलेशन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, ठीक, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी एनपीटी का फुल फॉर्म होता है। परमाणु अप्रसार संधि के अंतर्गत कितने परमाणु शस्त्र राज्य हैं? तो ये पांच राज्य हैं शस्त्र पर नाभिक रूप से संबंधित है, जो कि अमेरिका है, और उसके बाद आपका चीन है, रूस है, इंग्लैंड है और फ्रांस है। ये पांच राज्य हैं, ठीक, पांच देश।
अगला है हमारा, निम्नलिखित में से कौन 1945 में यूएनओ का मौलिक सदस्य नहीं था? तो जिस समय यूएनओ बना था 24 अक्टूबर 1945 में, उस समय कौन यूएनओ का सदस्य नहीं था? तो चीन था भाई, फ्रांस भी था, भारत भी था, बांग्लादेश नहीं था, क्योंकि बांग्लादेश तो बाद में ना अलग होकर बना जी 1976 में, 1976 में 1971 में बना, ठीक ना, उस समय बना, बाद में पाकिस्तान से अलग होकर। अगला क्वेश्चन है हमारा, यूएनओ के अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? तो उसमें 5 सदस्य अस्थायी होते हैं, अमेरिका, चीन, उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है आपका इंग्लैंड, चौथे नंबर पे आता है रूस और पाँचवें नंबर पे फ्रांस। ये 5 देश जो हैं अस्थायी सदस्य हैं। लेकिन हमारे भारत को भी होना चाहिए यार, बहुत अन्याय करते हैं ये, और हमारे देश के नेता इंटरनेशनल लेवल पे लड़ते नहीं कभी और अपने राज्य देश के अंदर ही लड़ मरते हैं। सातवां क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, जो कि अमेरिका का कैपिटल है, अमेरिका की राजधानी है न्यूयॉर्क, ठीक ना, वहीं पे इसका मुख्यालय बना है। भारत में एक भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन का मुख्यालय नहीं बना है दोस्तों, क्या बताएँ। अगला है आठवां क्वेश्चन, यूएनओ चार्टर पर हस्ताक्षर कब हुआ? देखिए यूएनओ चार्टर क्या होता है ये थोड़ा समझ लीजिए। यूएनओ में जो जैसे संविधान है ना, भारत का संविधान, बस उसी तरह यूएनओ जो बना है उसमें जितने भी कानून है वो कानून को एक किताब में लिखा गया है, उसी किताब का नाम है चार्टर्ड, यूएनओ चार्टर्ड। और उसमें 19 अध्याय हैं, यानी कि 19 लेसन है, 19 चैप्टर हैं, ठीक, और 111 धाराएं हैं। उसको कब तैयार किया गया था? उसको तैयार किया गया था 26 जून 1945 को, ठीक, 26 जून 1945, 1945 को। इसका आंसर हो जाएगा बी, इन्होंने गलत मारा है। अगला है हमारा क्वेश्चन, इनमें से कौन यूएनओ की आधिकारिक भाषा नहीं है? यानी कि इनमें से कौन सी भाषा को यूएनओ में मंजूरी नहीं दी गई है? अरबी भाषा इसको दी गई है मंजूरी, पुर्तगाली भाषा इसको मान्यता नहीं दी गई है, जबकि फ्रेंच और रूस भाषा को मान्यता दी गई है, ठीक। तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा पुर्तगाल, पुर्तगाल को नहीं दिया गया है। दसवां क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जिसे आप बोलते हैं, the head office of international labour organisation, ठीक, इज सिचुएटेड, मतलब कहाँ पे स्थित है? तो इसका हो जाएगा जिनेवा, जिनेवा में इसका मुख्यालय स्थित है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे हमारा आता है वन का बी, और ये दो क्वेश्चन लिखने होते हैं, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के संक्षिप्त में उत्तर दें, यानी कि आपको लगभग 100 शब्दों में इसका उत्तर देना है, यानी कि एक पेज, ठीक, ओनली वन पेज में उत्तर देना है। पाँच मार्क्स के दो क्वेश्चन है, यानी कि टेन मार्क्स आपको मिलेंगे, दस नंबर मिलेंगे, पाँच पाँच अंक के दो क्वेश्चन है। देखिए दोस्त, मुझे सर मत कहा कीजिएगा, मुझे बड़ी शर्मिंदा होता है यार, सर आप लोग बोलते हैं, मुझे दोस्त कहा कीजिए, ओनली फ्रेंड नॉट सर, ठीक, क्योंकि सर में बहुत सारी बंधनें होती हैं जिसके कारण मैं आपसे खुल के बात नहीं कर पाऊँगा, इसलिए मैं दोस्त ही बनना चाहूँगा आपके लिए।
निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन पे लिखिए, या फिर शीत वॉर पे लिखिए जिसे आप कोल्ड वार कहते हैं, शीत युद्ध, या फिर सामूहिक सुरक्षा यानी कि कलेक्टिव सिक्योरिटी पे लिखिए, या फिर राष्ट्रीय शक्ति नेशनल पावर पे लिख सकते हैं। चार में से किसी दो को ही आपको लिखना है। एक सौ शब्दों में लिखिए, आपको अच्छे से राइटिंग के साथ लिखिएगा ना तो चार चार मार्क्स मिलेंगे। अगला है, यहाँ पे हमारा पंद्रह पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चन शुरू होते हैं और किसी चार का ही उत्तर देना है। टोटल दो छः क्वेश्चन है, ठीक ना, पंद्रह पंद्रह मार्क्स के आपको चार का ही उत्तर देना है। पहला है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में अंतर बताएं, ठीक, यह लिख सकते हैं। या फिर राष्ट्रीय शक्ति की परिभाषा एवं इसके विभिन्न रूपों का वर्णन कीजिए, यह भी पंद्रह मार्क्स का है, केवल चार ही लिख रहे हैं आपको। राष्ट्रहित से आप क्या समझते हैं, इसके अभिवृद्धि के प्रमुख साधन बताइए। अगला है, सामूहिक सुरक्षा के सिद्धांत की आलोचनात्मक विवेचना करें। छठा क्वेश्चन है, निशस्त्रीकरण का अर्थ स्पष्ट करते हुए इसकी आवश्यकताओं का वर्णन कीजिए। सातवां क्वेश्चन है, विश्व शक्ति के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्यों का वर्णन करते हुए उस पर निबंध लिखें। या फिर आठवां क्वेश्चन होता है जो कि हमारी चैप्टर पेपर का अंतिम क्वेश्चन है, शक्ति की परिभाषा, प्रकृति और लक्षणों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। ये जो मैंने आपको क्वेश्चन का प्रोवाइड कराया है, ये सारी क्वेश्चन पूछी जा चुकी हैं, तो मैंने उसी को लाया है। दोस्तों मैंने आपके लिए जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, उसके लिए मैंने ऑलरेडी आपके वीडियो बना चुका हूँ और उसे आप चाहे तो देख सकते हैं। और बीए के हर सेमेस्टर का आपका question paper मिल जाएगा। आप जाइए प्लेलिस्ट पे, वहाँ पे Previous year question paper पे जाइए, बहुत सारे जो कि एग्ज़ाम होते हैं नौकरी के, उनका भी मिल जाएगा, ठीक, और बहुत सारे आपके बीए का भी मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे जा कर के देख सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ यार, बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, क्या बताऊँ, सच बता रहा हूँ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। पढ़िए, अपने हक के लिए लड़िए, खुद भी आगे बढ़िए, देश को भी आगे बढ़ाइए। देश, हमारे देश में जो है ना, हाँ, अधिकतर लोगों के मतलब क्या बताएं, बताऊंगा नहीं, और आप ही अब बताएंगे कमेंट में कि वीडियो कैसा रहा। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, दिल से धन्यवाद।